एक बार की बात है, पहाड़ियों के बीच बसे एक छोटे से गांव में टिम्मी नाम का एक जिज्ञासु लड़का रहता था। टिम्मी ने गांव के किनारे पर एक जादुई जंगल की कहानियां सुनी थीं, लेकिन किसी ने कभी अंदर जाने का साहस नहीं किया था। उन्होंने निर्णय लिया कि अब अन्वेषण का समय आ गया है। उत्साह की भावना के साथ टिम्मी एक सुबह रहस्यमय जंगल में निकल पड़ा। ऊंचे ऊंचे पेड़ों ने ऊपर एक छत्रछाया बना रखी थी और रंग बिरंगे पक्षी मधुर धुनें गा रहे थे। जैसे जैसे वह गहराई में चला गया, वह एक चमकदार धारा पर ठोकर खाई और उसका पीछा करने लगा। टिम्मी की यात्रा उसे एक साफ स्थान तक ले गई जहां उसे स्पार्कल नामक एक चंचल गेंडा मिला। गेंडा के पास एक झिलमिलाता कोट और एक दोस्ताना मुस्कान थी। वे तेजी से दोस्त बन गए और एक साथ साहसिक यात्रा पर निकल पड़े। एक दिन स्पार्कल ने टिम्मी को जंगल के मध्य में एक छिपे हुए तालाब के बारे में बताया। किंवदंती थी कि जो कोई भी इसके जल में स्नान करेगा, उसकी मनोकामना पूरी होगी। टिम्मी ने तालाब खोजने की ठानी। कई दिनों की खोज के बाद टिम्मी और स्पार्कल को आखिरकार छिपा हुआ तालाब मिल गया। टिम्मी ने अपनी आंखें बंद कीं और अपनी इच्छा व्यक्त की, अपने गांव में खुशियां लाने की। जैसे ही उसने अपनी आंखें खोलीं, उसे अपने चारों ओर एक गर्म चमक महसूस हुई। उनकी इच्छा पूरी होने पर टिम्मी और स्पार्कल गांव लौट आए। उन्हें यह देखकर आश्चर्य हुआ कि एक समय उदास रहने वाला गांव अब हंसी और खुशी से भर गया था। टिम्मी सबके लिए खुशी लेकर आया था और सभी ने उसे धन्यवाद दिया। हालांकि टिम्मी का दिल खुशी से भरा था, वह जानता था कि स्पार्कल और जादुई जंगल को अलविदा कहने का समय आ गया है। अपनी आंखों में आंसुओं के साथ उन्होंने एक दूसरे को विदाई दी, यह जानते हुए कि वे अपने जादुई कारनामों को हमेशा संजोकर रखेंगे। जैसे जैसे लड़का टिम्मी बड़ा होता गया, वह अक्सर जादुई जंगल में अपने कारनामों को याद करता रहता था। उन्होंने महसूस किया कि कभी-कभी सबसे बड़ा रोमांच हमारे अपने दिलों में और दूसरों के साथ साझा किए गए प्यार में पाया जा सकता है। और इस तरह टिम्मी और जादुई जंगल की कहानी गांव में एक पसंदीदा कहानी बन गई, जिसने सभी को याद दिलाया कि दोस्ती का जादू और दयालुता की शक्ति दुनिया को बदल सकती है।